तो नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम सभी को। मैं गणेश गोरखपुर, उत्तर प्रदेश से और साथ है भाई मेरे आज।
नमस्कार भाइयों, मैं प्रिंस आई गोरखपुर, उत्तर प्रदेश से। मैंने वीडियो में पिछले बोला था कि पंद्रह दिन बाद अपडेट देंगे, लेकिन भाई बोले नहीं चलिए एक अपडेट दे दिया जाए ताकि ये ना लगे लोगों के साथ चीटिंग कर रहे हैं हम लोग।
हाँ उस चीज़ के लिए।
हाँ।
देखो भाई लोग, जैसे हम लोग बताए थे कि ऑलमोस्ट हम लोग जो है यूपी का ऑलमोस्ट हमें तो नहीं पता कोई और है, लेकिन सबसे बड़ा हम लोग BIOFLOC का सीमेंट टैंक का सेटअप हम लोग बना रहे हैं इस समय, ठीक है। अभी काम क्या हुआ है, देखिए वहाँ पे चालीस चालीस ट्राली जो है, ये इधर आइए आप जो है दिखाते हैं आप लोगों को।
साइड इधर आ
टुकड़े का जो काम था, जो उसे नीचे फ्लोरिंग हम लोग को करानी है, वो चालीस ट्राली ब्रिक है जो है, हमने इसको तोड़वा रखी सब हमने, टूटा हुआ है, ये तोड़वा दी हमने। और ये देखिए कैप्सूल मॉडल हम लोग यहाँ पे टैंक बना रहे हैं।
ये राउंड दिखाइए,
ये एक दो तीन चार टैंक हम लोग का कैप्सूल का बन रहा है यहाँ पे, ठीक है। और हाँ
देखिए इधर से एक जहाँ गोलाई आ रही है, यहाँ पे एक पिलर रहेगा, छह पिलर एक तरफ है।
ये पिलर जो है एक साइड में, एक साइड में छः पिलर दे रहे हैं।
इधर दिखाई सब पिलर दिखाई, ये मजबूती के लिए दिया जा रहा है क्योंकि पाँच फीट हाइट रहेगी, पानी का दबाव रहेगा। ये छह पिलर ऐसे कैप्सूल हो गया, गोल घूम गया है गोल राउंड में। भाई बोले कि थोड़ा बना दिया जाए, कुछ लोग बोल रहे थे कि ऐसे लोग बोलते हैं बस।
नहीं नहीं ठीक है। एक्चुअली पता तो भाई लोग ऐसा होता है ना कि लोगों को जो है लगता है कि पता नहीं ये लोग क्या कह रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं लोग जो है। तो एक छोटा सा हम लोग का देख लो भाई लोग जो है, अगर इतना हमने गट्स रखा है, अगर अपने ऊपर इतना हम लोग को कैपेबिलिटी है हम लोगों की, उसीलिए हम लोग इस लेवल तक आके अपना काम स्टार्ट कराए हैं हम लोग जो है।
नहीं हम्म हम्म। सर ऐसा है कि अभी मझधार में फंसे रहते हैं तो इतना बड़ा काम करना शायद मेरे जैसा मूर्ख कोई नहीं होता।
हम्म। हम्म। नहीं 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 नहीं। ये हाँ देखो भाई लोग, ये सर्किल हम लोग बनाए हैं, कैप्सूल मॉडल है एक।
भाई हमको कॉन्फिडेंस है, कर रहे हैं इस चीज़ को। ये पूरा यहाँ से सर दिखाइए, देखिए चार ऐसे चार कैप्सूल है, वहाँ गाड़ी खड़ी दिख रही होगी आप लोग को।
हाँ देखो दोस्तों, यहाँ पे ये जो है कैप्सूल के लिए, कैप्सूल का जो कॉर्नर होता है, रेस्ट जो पॉइंट होता है,
देखिए गाड़ी यहाँ से सर, यहाँ से दिखाइए लोगों को। बाकी का बाकी का जब ये दीवार उठेगी तो इसका तरीका हम बता देंगे कैसे उठाना है।
ये भाई पिलर के लिए है ये अपना।
ये आपको गाड़ी दिख रही होगी सामने, ये इसकी हाइट है, चार टैंक है, दो लाख साठ साठ हज़ार लीटर का,
हम्म। हम्म। दस लाख से ऊपर लीटर का पानी टैंक है भाई लोग।
दस लाख लो। और सर प्लानिंग तो मेरी ये है कि भाई एक साल बीतने के बाद मैं लगभग ऐसे सोलह टैंक और लगाऊंगा।
हम्म। ये पूरी लोकेशन जो है भाई लोग, ये पूरा गार्डन जो दिख रहा है, बागीचा, ये सब अपना ही है।
ये सब अपना ही है, यहाँ से लेकर के
तो ये पूरा एंड तक पूरा यही सब काम होगा यहाँ पे।
जगह की कमी नहीं है यहाँ पे।
हम्म। सर ये कुछ लोग नहीं सोचते हैं कि कैसे करें कि ना करें, BIOFLOC कितना किया जाए, सक्सेस है कि नहीं है, कितना है, इसलिए थोड़ा सा डर रहा है, बहुत लोग डर रहे हैं लोगों को जो।
सर ऐसा है कि कंस्ट्रक्शन का वीडियो तो हम दे देंगे, कंस्ट्रक्शन तक लास्ट में लेकर के जाएंगे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद भाई स्टॉकिंग से लेके हर एक चीज़ सब लोग सीख ही चुके हैं यूट्यूब पे हर जगहों पे।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ।
तो ये बस दिखाने का मतलब ये था कि आप चाहोगे तो राउंड के बजाय कैप्सूल भी बना सकते हो, पैसा थोड़ा कम लगता है इसमें।
हम्म, हम्म।
जहाँ मुझे लगता है कि मेरी लागत लगभग इसके कंस्ट्रक्शन में बारह लाख रुपए आ रही है, वहीं आप नॉर्मल टैंक लगाओगे तो जगह भी गोल वाले में राउंड जगह भी अधिक लेगा और आपको 10 लाख लीटर बनाने में लगभग 18 लाख रुपया खर्चा होगा, अठारह से उन्नीस लाख रुपया खर्चा होगा।
हम्म। दस लाख पानी के लिए, दस लाख के लिए।
10 लाख लीटर के लिए कम से कम सर 20 लाख रुपया तो आसपास जाएगा ही। और ये हमारा 12 लाख रुपए में लगभग ऑलमोस्ट तैयार हो जाएगा।
जाएगा।
हो सकता है एक आध लाख बढ़े, एक आध लाख कम ही लग जाए, एक अनुमान है, एक गणित लगाया गया है।
हम्म हम्म।
बाकी फ़िलहाल बने रहिएगा साथ में, सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिए और इसका ड्रेनेज सिस्टम आपको दिखाएँगे, बहुत बेहतरीन ड्रेनेज सिस्टम दिखाएँगे आपको।
<laughs> हाँ क्योंकि ये टैंक बड़ा है तो टैंक बड़ा होने के हिसाब से इसमें ड्रेनेज के लिए भी हमने तरकीब वाला भी हम दो तीन आइडिया है हम लोग के दिमाग में कि किस तरह से इसको बनाया जाए।
नहीं, कई लोग सर पूछ रहे हैं ड्रेनेज कैसे रहेगा इतने बड़े टैंक का।
कैसे रहेगा तो
बहुत ही आसान, बहुत ही आसान तरीके से इसका ड्रेनेज सर करके दिखाया जाएगा हम लोग इसमें।
हाँ तो वो भाई लोग हम लोग बताएँगे बस ठीक है यही एक वीडियो था हम लोग को देना था हम लोगों को कि हम कहें भाई लोग बता दें आप लोगों को कि हम लोग का काम कहाँ तक पहुँचा क्या हो रहा है अभी जो है।
नहीं, उसमें सर कुछ लोगों ने एक आदमी कमेंट कमेंट करते हैं लोग कि सर वो दीवार आपकी है कि कहीं पे न्यू खदा जा रहा था वो आप डाल दिए हैं।
हम्म।
<laughs> तो यार ऐसे दिखा करके कितना दिन झूठ बोलेंगे तुमसे, चार दिन पाँच दिन बाद आना काम दिखने लगेगा कि ये राउंड किस लिए, स्कूल के लिए बन रहा है कि किसी के घर के लिए बन रहा है कि मछली पालने के लिए बना रहे हैं। एक बार सर इधर से आ भी जाइए आप।
हाँ।
अब चूँकि यहाँ पे ज़मीन की कमी भी नहीं थी लेकिन बचाया भी गया है हम लोग ज़मीन।
हम्म हम्म
अब यहाँ से देखिए दीवार आ करके यहाँ पे अब ये थोड़ा सा और काटना है, यहाँ पे आकर के दीवार यहाँ चौड़ी हो जाएगी लेकिन अंदर नहीं रहेगी, बाहर के साइड में रहेगी।
हम्म हम्म। बाहर दो ब्रांच निकल जाए।
फिर इसी में से दो ब्रांच कट के निकल जाएगा। और देखिए दो टैंक के बीच में कैसे एक दीवार से हम दो टैंक का यूज कर ले रहे हैं, तो ये ये लागत मेरी बच रही है सर।
हाँ। हम्म। पानी होल्डिंग रहे। देखो भाई लोग BIOFLOC में क्या सीन है जो है अभी कुछ हम लोगों को भी कुछ अगर ऐसा डेटा मिला है तो ये समझ में आया है कि टैंक का साइज़ बड़ा रहेगा आपका तो लोग कहते हैं रिस्क भी ज़्यादा रहता है मछली ज़्यादा रहती है।
हम्म
भाई रिस्क तो आपके दस हज़ार लीटर में भी तो है ये भी तो समझिए आप दस हज़ार लीटर में कम इन्वेस्टमेंट नहीं जा रहा आपका जो है सब कुछ लेके बात करना तो। तो ठीक है हमने सोचा यार अगर छोटा सा ही अगर रिस्क अगर ले रहे हैं लोग तो दस हज़ार का ले रहे हैं तो भाई हम लोग कुछ अगर है क्षमता तो बड़ा ही लिया जाए। तो बड़ा ही लिया जा रहा है भाई लोग जो है देखिए ये हमारा यहाँ से स्टार्ट हुआ है टैंक का वो अपना डिगिंग ये लास्ट तक गया हुआ है। अभी ये चार टैंक का डिज़ाइन है अभी ये खुदा गया है अब इस पर काम शुरू होने वाला भाई जल्दी में जो है ठीक है। बाकी सीमेंट वगैरह वो जाली वाली आ चुकी है जो आयरन मेस वगैरह होता है लोहे की अब वो
बस अब जिस जैसे काम सर स्टार्ट करने में पता ही है कि आगे पीछे लेट हो जाता है थोड़ा सा।
हाँ हाँ उसमें कोई बात नहीं है।
अब कल से बहुत प्रॉब्लम आ रही है इस समय लेबर और मिस्त्रियों की।
हम्म
हमारे तरफ भट्ठा ज़्यादा सब लेबर भट्ठे पे भाग जा रहे हैं, तो थोड़ी दिक्कत आ रही है, लेकिन अब लाइन पे आ गया, खनवा के रेडी कर चुके हैं, कल से काम स्टार्ट हो जाएगा।
हम्म। ये ऊपर देखिए आप जो है ये इलेक्ट्रिक कनेक्शन के लिए यहाँ पे जो है हमने जो है अप्लाई कर रखा है तो यहाँ पे जो है आप बिजली का रहेगा।
हाँ पोल किया जो।
उस साइड में पोल के पास में एक रूम बनेगा वहाँ पे जो है स्टोर रूम रहेगा कम्प्लीटली हमारे जो एरिएशन का सिस्टम रहेगा वहीं से स्टार्ट होगा पूरा। और बाकी ठीक है भाई लोग अब दिमाग हम लोग अपना खुद लगाए हैं नए नए चीज़ें यहाँ हम लोग कोशिश रखे कि कुछ नया नया किया जाए जो है।
सीधे सर बात ये है कि यार पागल नहीं है कोई, <laughs> इतना बड़ा रिस्क ले रहा है, बीसों लाख का कंस्ट्रक्शन करवा करके मछली डालेगा, पाँच चार पाँच लाख की मछली का बच्चा ही लग जाएगा।
हम्म। लग जाएगा।
अभी मशीनें खरीदनी है, पाँच पाँच हॉर्स पावर का रूट ब्लोअर खरीदना है दो, इसको अभी शेडिंग करनी है, उन सबों का कॉस्टिंग हटा दीजिए आप अभी।
हम्म।
तो यार कुछ है, कुछ किया गया है, कुछ पाया गया है, तब किया जा रहा है, नहीं तो कोई पागल ही करेगा इस तरह से।
हम्म हम्म तब किया जा रहा है। <laughs> सर ठीक है काम के प्रति तो पागल है हम लोग जो है इसके अब BIOFLOC का जुनून भी है सर हम लोगों का जो है।
हाँ नहीं कुछ लोग सर सर इसमें लोग बोलते हैं, इसमें लोग बोल रहे थे कि सर टैंक बड़ा रहेगा तो बहुत रिस्क होगा, तो बहुत रिस्क ऐसा कुछ नहीं होता है।
हाँ। हम्म, नहीं रिस्क तो यार हर
तो ऑक्सीजन लेवल हाई रखोगे रिस्क कभी ऐसे नहीं होगा।
हम्म।
बीमारी पकड़ेगी, धीरे पकड़ेगा। बीमारी क्यों पकड़ेगी जब आप सारा पैरामीटर एक नंबर लेकर के चलोगे, बीमारी पकड़ेगी ही नहीं।
सारा पैरामीटर अगर आप मेंटेन करके चल रहे हैं तो। हाँ। ठीक है दोस्तों बस बने रहो यार आप लोग बस आप लोग अपना जो प्यार है भैया देते रहो आप लोग जो बनता है आप जो आप लोग कर सकते हो करते रहिए हमारे लिए। बाकी हम लोग कोशिश रही है कि BIOFLOC उस लेवल से सक्सेसफुल करके जो है और एक जो सपना है लोगों का कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए साल में जो है मोटा अमाउंट कमाने का हमने शुरुआत किया उसको जो है देखते हैं कहाँ तक जाता है। उम्मीद है बहुत बढ़िया करेंगे हम लोग।
नहीं देखिए सर क्या है ना कि अगर बात पे आनी हो तो बात पे मैं बता दूं, मेरी भी प्लानिंग इतनी है, मैंने कहा ना कि इसके बाद सोलह टैंक और लगाने की क्षमता है, लगवा सकता हूँ, लेकिन अभी चार टैंक लगा करके चला लिया जाए सर।
हम्म हम्म। चला लिया जाए पहले।
आप झूठी में बोल दें कि पाँच पाँच हज़ार टैंक का सेटअप और लगवा रहे हैं पाँच साल में, कोई मतलब नहीं, लेकिन मौके पे आप दस लाख लीटर का देख सकते हैं।
हम्म
इसी क्रम में आप लोग का आशीर्वाद बना रहेगा तो हम लोग बढ़ते रहेंगे। आप लोग के आशीर्वाद की बहुत ज़रूरत है, ज़रूरत है।
हम्म
आप लोग हौसला अफजाई करते हो, घूमते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं चीज़ों को, हम लोग निचोड़ते हैं भाई, क्या किया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए और कोई ठीक सर, अब जब काम हो जाएगा, ये न्यूज़ जब भर दी जाएगी तब आप एक वीडियो दिया जाएगा।
ठीक है सर बस चलते हैं फिर जल्दी दोस्तों मुलाकात होगी है। हाँ हाँ। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ
ठीक है ये हमारे भाई साहब आ गए हैं। आइए सर आइए आप भी। ये बहुत ही चर्चित हस्ती हैं ये ठीक है।
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक त्रिगुनायत गोरखपुर से आप सभी लोगों का स्वागत और अभिनंदन करता हूँ।
दोस्तों ये है हमारे भाई साहब हैं जो है ठीक है। इनको भी BIOFLOC में बड़ा जुनून चढ़ा हुआ है तो ये भी सोचे हैं कि अपना बड़ा बड़ा सेटअप लगाने के लिए जो है तो ये भी अपने फार्म पे आए।
आने वाले दिनों में मैं भी आप लोगों के साथ जुड़ूँगा और आप लोगों के शुभकामनाएँ साथ में रहेंगी मेरे तो मैं भी बहुत आगे जाऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir thank you thank you दोस्तों प्रिंस भाई।
ठीक है भाई, नमस्कार।
Bye bye bye.